नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YOUTH INFO और दोस्तों इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज nios से संबंधित कुछ बातें मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूं। तो चलिए चर्चा को शुरू करने से पहले मैं आप सभी व्यूअर को बताना चाहूँगा कि जिन्होंने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन है आप उसको भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो आज का जो हमारा विषय है वो nios में पास नहीं होने पर 9 बार तक दे सकते हैं परीक्षा, इसी पर चर्चा होने वाली है। तो डीएलएड कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है, साथ ही पहले सेमेस्टर की पढ़ाई भी शुरू हो गई है। nios ने स्वयं स्वयं नाम से अकादमी पोर्टल बनाया है। इस पोर्टल में सारे स्टडी मटेरियल डाले गए हैं। इसके अलावा nios वेबसाइट पर भी स्टडी मटेरियल उपलब्ध है। nios ने बाजार में बिकने वाली नकली किताबों से अभ्यर्थियों का बचने का निर्देश दिया है। इनकी माने तो यह exam पूरी तरह से पेपरलेस है। 31 जनवरी तक पहले सेमेस्टर की पढ़ाई पूरी होगी। इसके बाद फरवरी का पहला exam लिया जाएगा। डीएलएड कोर्स से जुड़े अभ्यर्थियों के लिए जल्द ही स्टडी क्लासेस शुरू की जाएंगी। इसके लिए स्टडी सेंटर का निर्धारण किया जा रहा है। प्रदेश भर में 2600 स्टडी सेंटर बनाए जाएंगे। एक स्टडी सेंटर पर अधिक से अधिक 100 अभ्यर्थियों का नामांकन होगा। जिस स्टडी सेंटर पर नामांकन होगा उसी स्टडी सेंटर पर अभ्यर्थी क्लास करेंगे। एक अभ्यर्थी को 15 क्लास करना अनिवार्य है। ज्ञात हो कि पहले सेमेस्टर में सब्जेक्ट कोड 501, 2, 3 की पढ़ाई होगी। इसकी परीक्षा भी ली जाएगी। 2 साल के कोर्स में 4 सेमेस्टर की परीक्षा आयोजित की जाएगी। 9 बार देंगे परीक्षा। अगर कोई अभ्यर्थी फेल हो जाते हैं तो वह एक विषय के लिए 9 बार परीक्षा दे पाएंगे, लेकिन अभ्यर्थियों को सारे विषय में पास करना जरूरी है। 3 अक्टूबर 2017 से 31 जनवरी 2018 तक पढ़ाई। exam के लिए रजिस्ट्रेशन 1 से 15 जनवरी 2018 तक चलेगा। प्रैक्टिकल दिसंबर 2017 से जनवरी 2018 तक होगा। 26 से 28 फरवरी तक पहले सेमेस्टर की परीक्षा आयोजित की जाएगी। पहले सेमेस्टर का रिजल्ट 20 मई को निकलेगा। डीएलएड कोर्स के सिलेबस में आए दिन बदलाव हो रहे हैं। इसकी जानकारी शिक्षकों को स्वयं अकादमी पोर्टल से दी जाती है। बाजार में नकली किताबें आ गई हैं जिसमें सिलेबस सही नहीं है। फरवरी में पहला exam लिया जाएगा और मैं भी अपने चैनल के माध्यम से बहुत बात बता, बता चुका हूं कि जो भी मार्केट में किताबें हैं उनका सिलेबस से कोई लेना देना नहीं है। nios का जो भी बुक है उससे कुछ भी मैच नहीं हो रहा है। बस एक सपोर्ट के तौर पे हम वो किताबें खरीद कर पढ़ रहे हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा कि जब हम nios की वेबसाइट पे जो बुक अवेलेबल है उसका प्रिंट आउट निकाल कर और हम उसकी उससे पढ़ाई करें तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो चलिए दोस्तों, मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए जय शिक्षा, वंदे मातरम।